आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Assertion a for any two vector a and b, we always have mod of a plus vector a plus vector b less than equals to mod of vector a plus mod of vector b. Reason, the given inequality holds trivially when either, um, vector a equals to 0 or vector b equals to 0. That is, in such case mod of vector a plus vector b equals to 0 is equals to mod of vector a plus mod of vector b. Then consider. अब इन चार ऑप्शंस में हम देखना, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो असर्शन हमें गिवन है उसे हम यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहला हमें जो गिवन है वो क्या है, mod of vector A plus vector B is less than equals to mod of vector A plus mod of vector B. ये यहाँ पर हमें जो है इसको प्रूव करेंगे। तो सबसे पहला कंडीशन हम क्या लेते हैं, अगर सपोज हम यह देखते हैं, अगर हमारे पास mod of A plus B, इसे हम लेंगे less than equals to mod A plus mod B. अब ये क्या एक कंडीशन अगर हम देखें कि फर्स्ट केस हम इसमें लेते हैं, फर्स्ट केस, ओके, तो फर्स्ट केस हम इसमें क्या लेंगे, जब a plus B जो है वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 होगा, इट मींस a क्या होगा less than equals to mod a और b क्या होगा less than equals to mod b होगा। अब इसमें जो वैल्यू क्या होगी, अगर ये कंडीशन हम इस पे अप्लाई करेंगे, यानी कि a plus B क्या हो जाएगा less than equals to mod a plus mod b हो जाएगा। अब अगर a plus B जो है वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 होगा, ओके, तब कंडीशन क्या होगी, that a plus b equals to mod of a plus b, okay. और अगर ये कंडीशन हुई तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इनका जो वेक्टर होगा, यानी कि mod of vector a plus mod of vector b is less than equals to क्या हो जाएगा इस कंडीशन के according, mod of vector a plus mod of vector b हो जाएगा। अब सेकंड केस हम लेंगे यहाँ पर, ओके, तो सेकंड केस अगर हम देखें तो सेकंड केस में हम लेंगे जब a plus b, अभी हमने फर्स्ट केस में क्या लिया, a plus b क्या लिया हमने यहाँ पर लिया था ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0, अब हम लेंगे इसे लेस देन इक्वल्स टू 0। अब अगर ये कंडीशन हो कि a plus b जो है वो लेस देन 0 है, तो यहाँ पर अगर हम एक कंडीशन c, a और b हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं ऊपर, तो यहाँ हम c और d देखते हैं, ओके, तो c को हम यहाँ क्या लेंगे माइनस ए और d की वैल्यू हम क्या ले लेंगे माइनस बी ले लेंगे। तो इस कंडीशन में अगर हमारा जो c होगा वो क्या होगा less than equals to mod c और d क्या हो जाएगा less than equals to mod D हो जाएगा, ये सब वेक्टर में। ओके, तो यहाँ से अगर हम कंडीशन देखें कि vector A plus vector B, okay, यहाँ पे हम सी डी लेते हैं ताकि फर्स्ट केस और सेकंड केस में एक डिफरेंस बना रहे। तो vector C plus vector D को अगर हम देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, less than equals to mod of vector C plus mod of vector D हो जाएगा। अब अगर C plus D को हम greater than equals to zero ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, C plus D equals to mod of C plus D. Okay, तो यहाँ से वेक्टर फॉर्म में अगर जब हम इन्हें रिप्रेजेंट करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, mod of vector C plus mod of vector, sorry mod of vector C plus vector D less than equals to mod of vector C plus mod of vector D ले लेंगे यहाँ से। ओके, तो ये टर्म हमारी क्या हो जाएगी, अब इसमें अगर हम देखें तो हमने ए सी और डी की वैल्यू क्या ली, माइनस ए माइनस बी, तो सी और डी की जगह वैल्यू पुट करेंगे अगर, तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, mod of vector C plus vector D को हम क्या लिखेंगे यहाँ से, less than equals to minus of A plus B. Okay, तो ये क्या हो जाएगा, मोड में माइनस के पॉजिटिव बन जाते हैं तो ये हो जाएगा ए प्लस बी हो जाएंगे VECTORS में। ओके, तो यहाँ से अगर हम देखें कि जो मोड ऑफ वेक्टर सी है वो क्या बन जाएगा हमारा, मोड ऑफ वेक्टर ए हो जाएगा, because C equals to A minus A था तो ये मोड में पॉजिटिव ले लेंगे, और जो वेक्टर डी था वो माइनस बी है तो ये मोड ऑफ क्या हो जाएगा, माइनस और सॉरी पॉजिटिव में बी बन जाएगा। तो जब इनकी वैल्यूज अगर हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो यहाँ पे वैल्यू क्या मिलेगी, mod of vector A plus vector B is equals sorry is less than equals to mod of vector A plus mod of vector B, यानी कि ये इसके इक्वल आ रही है, यानी कि दोनों कंडीशन ये क्या है, प्रूव, ये प्रूव हो रही है कि ये जो mod of vector A plus B vector B है वो किसके इक्वल है, वो लेस देन इक्वल्स टू क्या है, mod of vector A plus mod of vector B, दोनों ही कंडीशंस में यही टर्म आ रही है। ओके, बट यहां पर हमें जो रीजन गिवन है वो क्या है कि ये इनइक्वालिटी क्या है, ट्राइविलिया फॉर्म कर रही है, ट्राइविली फॉर्म कर रही है, बट यहाँ पर हमने देखा कि कोई ट्राइविली यहाँ पर होल्ड्स नहीं हो रही है। इट मींस असर्शन तो करेक्ट है बट रीजन गलत है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, both A and R are true but R is not the correct explanation of A, because ये कंडीशन दूसरे केस में एप्लीकेबल होगी, ओके, जिसमें थ्री केसेस यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे, इसलिए तो यहाँ पर असर्शन ए भी करेक्ट है और रीजन भी इसका करेक्ट है, बट जो रीजन है वो ए के लिए सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। It means option number one is correct.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।